नमस्कार दोस्तों, आज का मेरा वीडियो उन भाई बहनों के लिए है जो कि परीक्षा में व्यस्त हैं, और ऐसी वैसी परीक्षा नहीं, ऐसे वैसे exams नहीं जो भारत के सबसे टफ exams UPSC के एग्ज़ाम में लगे हुए हैं, दिन रात पढ़ाई कर रहे हैं। मैं जब दिल्ली में जा कर के देखता हूँ, मुखर्जी नगर क्षेत्र में जब जाता हूँ या फिर जो जहाँ पर भी कंपटीशन की तैयारियाँ होती हैं, वहाँ देखता हूँ कि स्टूडेंट रात रात भर, दिन दिन भर पढ़ाई कर रहे हैं। बाकी आप लोग बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण पढ़ाई को अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं आपके साथ खड़ा हूँ और मैं इसलिए हूँ कि आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं। तो मेरी इन बातों को आप, मेरी दो तीन बातें उनको आप अच्छे से सुन लीजिए, उनको आप अमल कर लीजिए। निश्चित रूप से आप पहली बार में ही UPSC जैसे बड़े कंपटीशन को आप क्रैक सक, कर सकते हैं, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। लेकिन उससे पहले मेरी आपको उस बात को पूरी तरह से सुनना होगा। भारत के जितने भी exams हैं, चाहे वो स्टेट के exams हों चाहे सेंटर के एग्ज़ाम हों, आप निश्चित रूप से उसको क्रैक कर सकते हैं, बशर्ते आप मेरी बातों को बहुत ढंग से आप सुनेंगे तभी जा कर के संभव होगा। और इसके लिए आपको मेरे इस वीडियो को पूरा देखना, अंत तक देखिए। और आपसे अनुरोध है कि मेरे वीडियो को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ये क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप मेरे मित्र बन जाएंगे। उस दुनिया में जितने ज़्यादा मित्र होंगे उतने आपके कष्ट कम होंगे, जितने आपके दोस्त होंगे, जितने आपके फ्रेंड्स होंगे, वो अपनी बातें उन लोगों को शेयर कर सकते हैं, उनके साथ बांट सकते हैं कि क्या परेशानी है आपके साथ साथ। तो मैं भी आपका एक मित्र हूँ, फ्रेंड हूँ, तो आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो सब्सक्राइब करने से समय समय पर मैं आपको आपके जो आपके अध्ययन से, एजुकेशन से लेकर के जो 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 आवश्यक सूचना है वो मैं आपको देता हूँ। तो चलिए अब हम वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं जैसा कि मैंने कहा कि तीन बातों को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि आप दिन भर पढ़ाई करते हैं, रात भर पढ़ाई करते हैं, और कोई कोई तो स्टूडेंट ऐसे हैं, कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि कई वर्षों से पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन आप में कहीं कमी रह जाती है। आपके टीचर बहुत अच्छे हैं, आप अच्छी कोचिंग ले रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मिस कर रहे हैं। तो वो मिस करने की वजह क्या है? उस क्षेत्र को आप छोड़ रहे हैं, उस जगह को आप नहीं पकड़ पा रहे हैं, तो वो आप आपकी कमी है। उस कमी को मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो उन कमी में सबसे पहले जब आप अध्ययन करें, तो मैं ऐसा नहीं कि आपको ऐसे ही बातें कुछ कह रहा हूँ, मैं अपने अनुभव से कह सकता हूँ कि ये जो तीन महत्वपूर्ण बातें हैं वो हर एक विद्यार्थी को अपने जीवन में ढालने की कोशिश करनी चाहिए। और जो जिसने भी ढाल लिया है, जो भी सफल हो गए, जिसकी फर्स्ट रैंक आ गई हो या अन्य अन्य जगह पर जो सफल हो चुके हैं, सक्सेस हो चुके हैं, तो उनको तीन बातों का ध्यान देना चाहिए। वो तीन बातें कैसी हैं, कौन सी हैं, वो आप सबसे पहले अच्छी तरह से सुनें। सबसे पहली बात, कि सबसे पहले आपको अच्छी तरह से सुनना चाहिए, सुनना चाहिए और आपके जो जो किताबें हैं उनको अच्छी तरह से पढ़ना चाहिए, एक एक करके बहुत अच्छी तरह से उसको पढ़ने की कोशिश करना चाहिए। और जो टीचर ने आपको पढ़ाया अलग अलग ऑनलाइन माध्यम से या फिर ऑफलाइन माध्यम से जब आप टीचर को सुनते हो तो उसको आप अच्छी तरह से सुनना चाहिए, एक तटस्थ होकर के। जिस प्रकार से हिरन, आपने सुना हो देखा होगा, हिरन सुनने का बहुत शौकीन होता है, तो वो एक अच्छी तरह से उस बांसुरी की आवाज़ को सुनता है, पूरा मन उधर लगाता है। तो उसी प्रकार से आपको भी सुनना चाहिए, केवल सुनना ही नहीं, उसके बाद जो आपका मटेरियल है उसको बढ़िया से पढ़ना चाहिए, अच्छी तरह से एक बार पढ़ लेना चाहिए। और मेरे एक जो जब मैं कंपटीशन की तैयारी करता था और जब मैं पढ़ाई करता था, उस समय मेरे एक टीचर ने कहा था कि ज़रूरी है कि आप एक किताब को कितनी बार पढ़ते हो, ये ज़रूरी नहीं कि आप कितनी किताबों को पढ़ते हो। तो ये बात बहुत सही लगी मुझे। तो जो आपकी जो पाठ्यक्रम है, हालांकि आपका पाठ्यक्रम विशाल है, बहुत ज़्यादा बड़ा है, कोई निश्चित नहीं है, लेकिन कुछ जो जो आपके फिक्स होते हैं, जैसे इतिहास भूगोल की चीज़ें जो हैं लगभग लगभग फिक्स होती हैं, उसको आप बार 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 पढ़ें। और फिर ये बात हो गई कि पहले आपको अच्छी तरह से क्या करना चाहिए, पढ़ना चाहिए। तो उसको कहा टेक्निकल वर्ड में कहा जाए तो वो ये आपका नॉलेज है, ये wisdom है, उसको क्या कहा जाता है, जो कहा जाए श्रुतिमयी जो प्रज्ञा। तो उसको सुनने वाली जो ज्ञान है, सुनने के माध्यम से आपको जो ज्ञान प्राप्त होता है, तो पहले सबसे पहले आपको अच्छी तरह से सुनना चाहिए। दूसरी बात, जब आप मटेरियल एक्वायर कर लें, आप अपने जो टीचर से सुन लें, किताबों से पढ़ लें, बहुत सारा आपके पास जब मटेरियल हो जाए, आपने मटेरियल इकट्ठा कर लिया, लो सुन लिया, और उसके बाद क्या करना चाहिए आपको, उसके साथ साथ क्या करना चाहिए, फिर चिंतन करना चाहिए। उसके बाद बार बार कंटेम्पलेट करना चाहिए। आपको जो आपने पढ़ा उसके बाद कंटेम्पलेट करना चाहिए, चिंतन करना चाहिए, ये है तो किस प्रकार से है, क्यों है ऐसा, इसने इस विद्वान ने कहा है, इस लेखक ने ऐसा कहा है, इस टीचर ने ऐसा कहा है, तो उसको आपको बार बार चिंतन करना चाहिए। और चिंतन के साथ साथ आपको बहुत, आपके जो मित्र हैं, मित्र बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसा कि मैंने अभी कहा कि मैं भी आपका मित्र हूँ, तो आपके जो मित्र हैं, अच्छे मित्र, खराब वाले नहीं, नहीं तो आपके ऐसे भी मित्र होंगे, चलो यार सिगरेट पीने चलते हैं, बीड़ी पीने चलते हैं, ऐसे भी मित्र होंगे, उनके साथ नहीं, अच्छे मित्र जो सीरियस हैं, पढ़ाई करने वाले लोग हैं, उनको आप साथ लेकर के जो आपने मटेरियल जो पढ़ाई किया हुआ है उसके साथ साथ आपको चर्चा करनी चाहिए कि ये टीचर ये कह रहा है, ये किताब ये कह रही है, तो उनका भी आपको क्या कहते हैं कि डिस्कशन, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है, कि आपको बार बार डिस्कशन करना चाहिए, बार बार चिंतन करना चाहिए, बार बार डिस्कशन करना चाहिए। अकेले तो आप करेंगे ही करेंगे, साथ साथ आपको जो ग्रुप स्टडी है उसमें बहुत ज़्यादा लाभ होता है। तो पहली बात आपने क्या किया, पहली बात आपने अच्छी तरह से सुना उसको, फिर या फिर मटेरियल को अच्छी तरह से आपने पढ़ा, जो भी बुक्स आपकी हैं अलग अलग स्रोत से माध्यम से हैं उनको आपने पढ़ा। फिर उसके दूसरी बात आपने उस पर चिंतन किया, चिंतन किया बहुत अच्छी तरह से, उसके बारे में डिस्कशन किया, दोस्तों के साथ डिस्कशन किया। तो ये दूसरी बात। तीसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, इसको क्या क्या कहा जाता है, भावना। भावना मतलब अपने आत्मसात करना। आत्मसात मतलब अपने आप जब आपने सोच भी लिया, आपने पढ़ भी लिया, उसके बाद एकांत में बैठ करके क्योंकि स्टूडेंट के लिए जैसे कि जो इसको एक भावना का अर्थ मेडिटेशन भी हो जाता है, तो मेडिटेशन के यहाँ ये मतलब नहीं कि आप घंटों घंटों बैठ करके कि एकांत में जा करके बैठे, ऐसा नहीं है। तो यहाँ जो स्टूडेंट के लिए खास बात क्या होती है कि जो आपने डिस्कशन के माध्यम से, जो आपने किताबों के माध्यम से सुना है, सीखा है, समझा है, उसको फिर आप पुनः पुनः बार बार वो विद्वान क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, उसको एक बिना किताब देख करके, बिना किसी का ऑडियो सुन करके आप चिंतन करिए, एक एक सब्जेक्ट पे अंदर से जाए, झांकिए, उसका कहते हैं ना इंसाइट, अपने अंदर के ज्ञान से उसको झांकना है, देखना है, उस सब्जेक्ट के प्रति देखना है। आ, अच्छा ये क्या कहा गया, भूगोल में क्या किया गया, जो इतिहास में क्या कहा गया, या फिर या फिर जो आपके जो अन्य अन्य सब्जेक्ट हैं, हिस्ट्री में क्या किया गया, तो अलग-अलग जगह में आप जब देखेंगे तो फिर उसको अपने मन में आंख मूंद करके बैठ जाइए, अच्छे से उसको भावना करिए कि मैंने आज ये देख, आज ये पढ़ा था, आज ये पढ़ा था। इसको आप तुरंत अगर आपको लगता है कि हाँ नहीं नहीं कहीं गलत हो रहा है, तो उसको फिर तुरंत आप नोट डाउन कर लीजिए, अच्छा यहाँ पर ये गलती हो रही है। तो मित्रों तीन चीज़ों को अगर आप करेंगे, तीन पॉइंट, पहले आपको अच्छे सुनना है तो इसको क्या कहें, श्रुतिमयी प्रज्ञा। दूसरा फिर क्या अपना सोचना उसके बारे में, तो इसको या डिस्कशन करना अपने दोस्तों के साथ में, तो वो क्या हो गई, चिंतनमयी प्रज्ञा हो गई। तीसरी प्रकार की प्रज्ञा जो भावनामय प्रज्ञा, अर्थात थ्री काइंड ऑफ wisdom जो हो गया, पहले आपको अच्छी तरह से लिसनिंग, देन आपके पास कंटेम्पलेट करना है, देन मेडिटेट अर्थात प्रैक्टिस में लाना है। अगर आप इस तरह से अभ्यास करेंगे तो कोई भी छात्र ऐसा नहीं है, कोई भी छात्र ऐसा, छात्र छात्रा ऐसी नहीं है कि जो कि वो अपने कंपटीशन को क्रैक न कर सके। लेकिन हम लोग अक्सर क्या कहते हैं, हम मटेरियल बहुत ज़्यादा जुटा लेते हैं, इसने कहा तो ये किताब ले आए, उसने कहा तो वो किताब ले आए, किताबों का एक ढेर लग जाता है, घर में किताबें किताबें भर जाती हैं, लेकिन हम उसको कम पढ़ते हैं और हमारे मन में हमेशा ये डाउट रहता है कि वो उसने लिखा है तो वो ज़्यादा अच्छी किताब है, वो अंग्रेजी में लिखी है या हिंदी में लिखी है या वो मोटी किताब है, वो प्रसिद्ध लेखक है। बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं करना है। आप किताबों को तो बहुत ज़्यादा इकट्ठा कर सकते हो, लेकिन उन्हें इकट्ठा जो आपने मटेरियल किया है, जब तक आप अपने ग्रुप के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अच्छे मित्रों के साथ, सीरियस मित्रों के साथ अध्ययन नहीं करेंगे, बार बार चिंतन नहीं करेंगे, और फिर उसके बाद एकांत में जा कर के, अर्थात अपने रूम में जब रहोगे, अपने जब आपका, मैं देखता हूँ कि सबके स्टूडेंट्स के छोटे-छोटे कमरे होते हैं, तो उस छोटे कमरे में रह करके बिना किताब को देख करके अपने पूरा मुँह जबानी कहो या फिर अपने पूरे अंतर मन से, कहते हैं ना कि अंतर मन से पूरा उसको झांकना है, देखना है, अच्छा ये कहा है वो कहा, तो ये जो लास्ट वाला स्टेप है वो आपका होगा। पहले के जो, जो चीज़ें हैं वो एक प्रकार से कहा जाता उधार की होती हैं। आपने किसी से सुन लिया, किसी किताब से सुन लिया, तो ये आपका ज्ञान है नहीं, कोई बता रहा है आपने सुन लिया, कोई कह रहा है आपने सुन लिया, कहीं लिखा है आपने सुन लिया। दूसरी बात, फिर आप जब चिंतन करते हैं, जब आप सोचोगे तो कि हाँ ऐसा उसने कहा वैसा हो गया, जब आप तुलना करना शुरू कर देते हैं तो ये भी ज्ञान आप दूसरे के ज्ञान से, दूसरे के नॉलेज को आप क्या कर रहे हैं, एक प्रकार से एनालाइज कर रहे हैं, वो सही कह रहा है गलत कर रहा है, सही कह रहा है गलत, तो उसको आप एनालाइज करते हैं। तो वहाँ पर थोड़ा सा आपका ज्ञान आना प्रारंभ होता है, आपका अपना अनुभव उसमें प्रारंभ हो जाता है। फिर उसके बाद अंतिम में जब आप भावना करते हैं, जब एक तरफ से अलग से बैठते जाके किसी किताब से किसी उससे मतलब जब नहीं रखते हैं, उसके बाद जब सोचते हैं तब वो आपके अंदर जुड़ जाता है, आपके अंदर उतर जाता है, ये आपका ज्ञान होता है। उदाहरण के लिए बहुत अच्छे उदाहरण के साथ समझें कि आप मान लीजिए किसी रेस्टोरेंट में गए, जब रेस्टोरेंट में जाते हैं तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, जाकर रेस्टोरेंट में कोई मेन्यू होगा तो भाई मेनू होगा तभी तो देखेंगे, ऐसा तो नहीं जा कर के कि आप जाके खाने लग गए, <laughs> ऐसा तो नहीं होता है। मेनू देखते हैं तो मेन्यू में लिखा होता है कि ये चीज़, ये चीज़, ये चीज़ फलाने, उसमें सौ तरह के वो मेन्यू होते हैं, अलग-अलग तरह के व्यंजन होते हैं। उसी प्रकार से हमारे अध्ययन के लिए अलग-अलग राइटर्स के, अलग-अलग लोगों के बहुत सारे एक तरह से व्यंजन हैं, एक प्रकार से फूड्स हैं, खाने एक प्रकार जैसे प्रकार हम खाना खाते हैं उसी प्रकार से ये चीज़ें हैं। तो हम उसमें से सेलेक्ट कर लेते हैं कि हमें ये चाहिए। फिर लेने के बाद जब आपने सेलेक्ट कर लिया कोई भोजन, मान लीजिए दाल चावल या पनीर या जो भी आप खाना चाहते हैं, उसको जब आप सेलेक्ट कर लेते हैं तो सेलेक्ट करने के बाद तो आपको टेस्ट मिला नहीं कि वो कैसा है, उसका टेस्ट है कैसा है पता नहीं है। लेकिन उसके बाद जब, जब आप वो जब आपके पास आ जाएगा, जब आपके पास बन के वेटर लेकर के आएगा, जब आप खाओगे उसको, खाने के बाद जो स्वाद आपको महसूस होगा, उसके बाद ही आपने एक्सपीरियंस से कह सकते हैं जा कर के कि हाँ फलां रेस्टोरेंट का या ये खाना बहुत स्वादिष्ट है। वो आपका अपना अनुभव होगा, क्योंकि आपने उसने खा लिया, आपने क्योंकि उसको आपने खा लिया, आपने उसको एक प्रकार से आत्मसात कर लिया, समझ लिया कि इसका टेस्ट क्या है। तो उसी प्रकार से भाइयों बहनों कि जो आप जो टेस्ट ले रहे हैं वो अपना बनाइए, किताबों तक सीमित नहीं रखना, उसको अपने अंदर झांकना है। वो आपका जितना अंदर जाता जाएगा, जितना आप प्रैक्टिस करते जाओगे, वो आपका अपना ज्ञान हो जाएगा, आपका नॉलेज हो जाएगा। तो इसलिए स्ट्रेस नहीं लेना है। एक महीने से भी कम बचा है आपके पास, पच्चीस छब्बीस दिन बचे हैं UPSC के एग्जाम में, बहुत ही कम समय बचा। मैं समझ सकता हूँ आपके पास बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, बहुत ज़्यादा तनाव है, तो आप उस तनाव को करें। तो ये केवल और केवल मैं उन्हीं लोगों के लिए नहीं कर रहा हूँ कि जो UPSC का तैयारी करें, किसी भी एग्जाम में हो आप, कोई भी किसी भी ग्रेड का स्टूडेंट्स हो, चाहे वो एक ग्रेड से लेकर के पीएचडी ग्रेड तक का क्यों ना हो, इन तीनों बातों को जब तक वो ध्यान नहीं रखेगा तब तक उसमें सफलता प्राप्त नहीं हो सकती है। तो सब फिर से दोहरा रहा हूँ, सबसे पहले आपको अच्छी तरह से सुनना है, दूसरी बार चिंतन करना है, तीसरा बार भावना करना है। तो जब तीनों चीज़ों को आप अच्छी तरह से करेंगे, निश्चित रूप से जो सफलता है आपके कदम चूमेगी। ये मैं गारंटी से कह सकता हूँ। ये, ये मैं आपका एक मित्र होने के नाते आपको गारंटी से कह सकता हूँ। आपका मोटिवेशन बढ़ा सक बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ, आपका जो मोटिवेशन है इस समय और ऊंचा करने की कोशिश कर रहा हूँ। हिम्मत नहीं हारनी है, लगातार लगे रहना है। तो एक कहावत है ना कि करत करत अभ्यास के जड़मत हो सुजान, रसरी आवत जाते सिल पर पड़त निशान। अरे जब रस्सी से माध्यम से जो इतनी मुलायम रस्सी होती है उससे जब पत्थर जैसे कट जाते हैं, तो हम लोग जो मनुष्य लोग हैं उनके अंदर बुद्धि होती है, तो अभ्यास करने से जो पागल का जहाँ संज्ञा दी जाती है, जो मूढ़ लोग होते हैं, जो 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 कम बुद्धि वाले होते हैं, तो वो लोग भी प्रज्ञावान बन जाते हैं, विद्वान बन जाते हैं। तो हम लोग क्यों नहीं बन सकते? आप लोग क्यों नहीं बन सकते हैं? अभ्यास निरंतर करना है, निरंतरता रखती हैं, निश्चित रूप से आप कोई भी एग्जाम, दुनिया का कोई भी एग्जाम आप निश्चित रूप से क्रैक कर सकते हैं, ये मैं आपसे गारंटी से कह सकता हूँ। तो मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको निश्चित रूप से अच्छा लगा होगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और दूसरों को भी शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.